हेलो दोस्तों, मैं Rishabh Chatterjee. आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Fire TV Stick 4K Max के बारे में। तो रिसेंटली एक कमेंट सेक्शन में क्वेश्चन आया था कि अगर हम Fire TV Stick 4K Max या 4K खरीदते हैं एंड हमारे पास एक HD TV है तो क्या हम उसमें 4K video चला सकते हैं कि नहीं? गुड क्वेश्चन है, मैंने भी इसको ट्राई किया था, सोचा आपको थोड़ा सा बताता हूँ ये चलेगा कि नहीं। तो वीडियो को पूरा देखिए, अच्छा लगे तो लाइक जरूर करना, चैनल बनाए तो सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन भी दबा दीजिए, मुझे Instagram पे फॉलो कीजिए at the rate R C media house. And अगर आप इस प्रोडक्ट को खरीदने में इंटरेस्टेड है तो इसका Unboxing and Review video भी बनाया हूं मैं, First Time Setup का भी वीडियो बनाया हूं एंड प्रोडक्ट लिंक अगर आप देखना चाहते हो उसका भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। चलिए अभी बात करते हैं मेन चीज। तो 4K जो मैक्स है, मैंने अपने Unboxing वीडियो में बताया था कि आपके पास HD TV भी है, full HD TV, HD TV जिसमें HDMI का पोर्ट है, तो फिर ये आराम से चल जाएगा, कोई भी इश्यूज नहीं रहेगा। बट एक चीज है जो डाउट रहता है कि मेरे पास चलिए फुल HD वाला टीवी है, उसमें क्या मैं 4K video चला सकता हूँ अगर यूट्यूब चलाऊं एंड यूट्यूब में सेटिंग रहता है राइट, आ, मतलब वीडियो क्वालिटी चेंज करने का, क्या उसमें 4K दिखाता है कि नहीं? तो दोस्तों ये मैंने अपने टीवी में ट्राई किया है। तो एक्चुअली अगर आपका फुल HD TV है तो Fire TV Stick के जो सेटिंग्स में जाके अगर आप रेजोल्यूशन चेक करेंगे तो मैक्स उतना ही दिखाता है, उसके ऊपर नहीं जाता। जैसे मेरे पास अगर फुल HD TV है तो सेटिंग्स में फुल HD मतलब ten eighty P sixty hertz उतना ही मैक्स दिखाएगा, 4K वाला ऑप्शन दिखाएगा नहीं। तो आंसर है दोस्तों, अगर आपका 4K TV है तो ही आप 4K content play कर पाएंगे। अगर आपके पास फुल HD TV है तो फिर फुल HD चलेगा। अगर आपके पास 720p HD वाला मतलब टीवी है तो फिर 720p ही मैक्स सपोर्ट करेगा, उसमें फुल HD नहीं चलेगा। तो जितना भी आपका टीवी सपोर्ट करता है, ऐसे लिखा रहता है जब भी आप खरीदते हैं तो full HD supported, HD supported, 4K supported, तो जो भी मैक्स सपोर्ट करता है टीवी उतना ही Fire TV Stick भी सपोर्ट करेगा, उसके ऊपर आप नहीं देख पाएंगे। तो वो एक चीज है, मुझे भी एक्चुअली डाउट था ये एंड क्वेश्चन भी अच्छा था, तो मैं सोचा ये आपको आंसर कर देता हूँ। तो एक चीज है कि जैसे 4K Max में तो अभी हार्डवेयर भी बेटर हो गया है, तो थोड़ा सा आपको यूज करते समय फास्टर लगेगा compare to normal Fire TV Stick model. And अगर आप बाद में 4K खरीदते हैं तो ये इसमें आप उस टीवी में 4K देख पाएंगे। बट अगर आपके पास फुल HD TV है तो ये 4K आप नहीं देख पाएंगे, मैक्स फुल HD चलेगा। बट यस, जब आप यूज़ करेंगे तो थोड़ा फास्ट रहेगा, क्योंकि अभी 4K Max में जो इंटरनल हार्डवेयर है वो ज़्यादा इम्प्रूव हो गया है। तो यही एक क्वेश्चन था दोस्तों, सोचा मैं आंसर कर देता हूँ। अगर आपको थोड़ा सा यूजफुल लगा एक लाइक ज़रूर कर देना। अगर आपका भी कोई क्वेश्चन है ज़रूर कमेंट सेक्शन में देन, मतलब कमेंट कर देना दोस्तों, मुझे पता रहेगा तो डेफिनेटली सेपरेट वीडियो बना दूंगा। आज के लिए इतने था, फिर से अगले वीडियो मिलेंगे, तब तक के लिए bye bye and stay safe.